राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको जन्माष्टमी पर करने वाला एक बहुत ही आसान और अचूक उपाय बताने जा रहे हैं। दोस्तों, जन्माष्टमी का पर्व भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी के दिन मनाया जाता है। दोस्तों, इस बार जन्माष्टमी का पर्व 11 और 12 अगस्त को मनाया जाएगा। मथुरा और द्वारका में जन्माष्टमी का पर्व 12 अगस्त को मनाया जाएगा। वहीं काशी और जगन्नाथपुरी में जन्माष्टमी का पर्व 11 अगस्त को मनाया जाएगा। शास्त्रों में उदया तिथि को अधिक मान्यता दी जाती है। उदया तिथि के हिसाब से इस बार जन्माष्टमी का पर्व 12 अगस्त को है। उपाय करने के लिए जन्माष्टमी के दिन स्नान करके स्वच्छ पीले या गुलाबी रंग के वस्त्र धारण करें। अगर पीले गुलाबी रंग के वस्त्र ना हो तो भूल कर भी काले रंग के वस्त्र ना पहने। अब laddu gopal को स्नान कराकर स्वच्छ वस्त्र धारण कराकर उनका श्रृंगार करें। अगर आपके घर में kanha ji की तस्वीर है तो उन्हें साफ कपड़े से पोंछें। इसके बाद एक शुद्ध घी का दीपक जलाएं और एक सुगंधित धूपबत्ती भी जलाएं। फिर kanha ji को और राधा मैया को हल्दी या फिर पीले चंदन से तिलक करें। अब दो अलग-अलग पात्र में थोड़ा-थोड़ा माखन रखें और थोड़ी सी मिश्री रखें। ध्यान रखें, इसके लिए आप नमक वाला माखन इस्तेमाल ना करें, बिना नमक वाला ही माखन रखें। अगर माखन नहीं है तो आप थोड़ी-थोड़ी मिश्री दोनों पात्र में रखें और एक-एक तुलसी दल भी आप माखन मिश्री के साथ रखें। अब दोनों पात्र आप अपने मंदिर में रखें और उसमें से एक पात्र kanha ji को माखन मिश्री सबसे ज़्यादा प्रिय है। kanha ji को आज के दिन माखन मिश्री का भोग जरूर लगाना चाहिए और तुलसी दल भी उसमें जरूर रखना चाहिए, क्योंकि तुलसी दल के बिना kanha ji कोई भी भोग स्वीकार नहीं करते। अब भगवान श्री गणेश, kanha ji, राधा मैया और गौ माता को प्रणाम करें। इसके बाद kanha ji के इस महामंत्र का 108 बार जाप करें। मंत्र है ओम नमो भगवते वासुदेवाय। मंत्र का जाप करने के बाद भगवान जी को प्रणाम करें और अपने सभी कष्टों और दुखों को दूर करने की प्रार्थना करें। फिर आपने जो दूसरी कटोरी में माखन मिश्री रखा है उसे उठाएं और यह माखन मिश्री आप गौ माता को खिला दें। गौ माता को माखन मिश्री खिलाने के बाद गौ माता को प्रणाम करें, उनसे अपने सभी कष्टों और दुखों को दूर करने की प्रार्थना करें। अब गौ माता के चरणों की धूल, यानी कि जहाँ पर गौ माता ने अपने चरण रखे हैं उस जगह की थोड़ी सी धूल उठाकर आप अपने माथे पर उससे तिलक करें।
गौ माता के चरण की रज मस्तक पर लगाने से जीवन में सौभाग्य की वृद्धि होती है। पुराणों में कहा गया है कि जो मनुष्य गौ माता के खुर से उड़ी हुई धूल को सिर पर धारण करता है, वह मानो तीर्थ के जल में स्नान कर लेता है और उसे सभी पापों से छुटकारा मिल जाता है। हो सके तो गौ माता को आज के दिन जल जरूर पिलाएं या फिर आप चारा भी गौ माता को खिला सकते हैं। गौ माता की सेवा से बढ़कर कोई दूसरा महान पुण्य नहीं है। पुराणों में गौ माता को अड़सठ करोड़ तीर्थ तथा तैतीस करोड़ देवी देवताओं का चलता फिरता विग्रह माना गया है। आज के दिन इस उपाय को करने से भगवान श्री कृष्ण की विशेष कृपा प्राप्त होती है और kanha ji और गौ माता अपने भक्तों के सभी कष्टों और दुखों को दूर करते हैं और उनके जीवन की समस्त परेशानियों का अंत कर देते हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना ना भूलें। हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। और हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.